केंद्र सरकार का आदेश पेंशन बढ़ोतरी पर लगी मुहर EPS 95 को लेकर कल शाम पांच बजे सीबीटी की मीटिंग में लिया गया फैसला। कमांडर अशोक रावत का बड़ा बयान जारी, अब पेंशन मिलेगी एक हजार से बढ़कर नौ हजार। यह फैसला कल शाम पांच बजे सीबीटी की मीटिंग में लिया। कमांडर अशोक जी रावत ने कहा कि इस फैसले से मैं बहुत खुश हूं।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। पेंशन धारकों, आपने बिल्कुल ही सही सुना, आपकी EPS 95 मिनिमम पेंशन से जुड़ी अभी अभी की बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। EPFO ने और सरकार ने यहाँ पर पेंशन को लेकर किया बहुत बड़ा फैसला। EPFO ने पेंशन की लिमिट बढ़ाई। आपको बता दें कि अब आपको पेंशन कितनी मिलेगी, तो आज रात आठ बजे से पेंशन धारकों के लिए बहुत बड़ा फैसला पेंशन को लेकर होने वाला है और सभी राज्यों में लागू। तो पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। फाइनली तारीख जारी हो चुकी है कि यहाँ पर आपको पंद्रह तारीख से क्या पेंशन धारकों को पेंशन की बढ़ोतरी मिलेगी, जो कि एक हज़ार रुपये की पेंशन है उसे बढ़ा करके कितना किया जाएगा। तो EPS के अठहत्तर लाख पेंशन भोगी उन सभी के लिए यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। अगर आप एक EPFO के सब्सक्राइबर या फिर EPS 95 पेंशन धारक है तो यह जानकारी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। तो यहाँ पर आपकी पेंशन को लेकर यहाँ पर क्या बैठक में यानी कि फैसला हुआ है, यहाँ पर केंद्र की मोदी सरकार ने आपकी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर क्या नया फैसला किया है, जिसके अनुसार जो आपको एक हज़ार रुपये की पेंशन मिलती है अब उससे बढ़ा करके कितना किया जाएगा और साथ में आपको अन्य लाभ कौन-कौन से देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपकी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर इस तरह की बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है कि EPS 95 पेंशन भोगियों की पेंशन में तीन सौ तैंतीस फीसदी की जो वृद्धि की संभावना जताई जा रही है, उसको लेकर आज की बैठक हुई और न्यूनतम आपकी पेंशन अब होगी सात हज़ार पाँच सौ रुपये और साथ में आपको डीए भी मिलेगा, मेडिकल लाभ मिलेगा। तो इनको लेकर आज की कैबिनेट की बैठक से और लोकसभा की बैठक से बहुत बड़ी जानकारी बताई जा रही है कि आज रात आठ बजे से पेंशन धारक उनके लिए नए नियम और नया पेंशन को लेकर बहुत बड़ा फैसला होने वाला है। तो आज इस कैबिनेट में आखिरी क्या निर्णय हुआ है, अब आपको नई पेंशन कितनी मिलेगी, तो आज के इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। जो एक हज़ार रुपये की पेंशन मिलती है आपको, उसे एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके नौ हज़ार रुपये किया जाएगा या फिर सात हज़ार पाँच सौ रुपये किया जाएगा और साथ में आपको मेडिकल लाभ मिलेगा। तो किनको मिलेगा, इसके लिए नए नियम शर्तें उनको भी जानेंगे। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को जरूर दबा दे और अपने साथी पेंशनधारक के उनको ये वीडियो जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस जानकारी को जान सके। तो कैबिनेट की बैठक से आपकी पेंशन EPS को लेकर फाइनली क्या सरकार ने यहाँ पर जवाब जारी किया है और तारीख यहाँ पर पंद्रह तारीख बताई जा रही है। तो सरकार का आपकी पेंशन को लेकर आखिरी यानी कि साफ निर्णय क्या हुआ है, जो कि सभी EPS के अठहत्तर लाख पेंशन भोगी और सभी को जानना बहुत ही जरूरी है। आपके जो पेंशन के प्रस्ताव को लेकर आज की जो कैबिनेट की बैठक हुई उसके अंदर आखिरी निर्णय क्या हुआ है कि अब आपको जो एक हज़ार रुपये की पेंशन मिलती है उससे बढ़ा करके नौ हज़ार रुपये किया जाएगा, सात हज़ार पाँच सौ रुपये किया जाएगा। तो उसके बारे में आज के सब वीडियो में जानेंगे।
और यहाँ पर EPFO ने यहाँ पर सीबीटी जो इनकी बैठक हुई सीबीटी की, उससे यहाँ पर क्या आपके लिए नया निर्णय जारी हुआ है। तो सीबीटी का अचानक पेंशन पर हुआ निर्णय, नया पेंशन और नया नियम को लेकर हो चुका है बड़ा फैसला। तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आपकी पेंशन को लेकर क्या बहुत बड़ा ऐलान किया है, जिसके अनुसार अब आप सभी को यानी कि EPS पेंशन धारकों को 10 साल से अटके हुए फैसले को लेकर मिलने वाली है बहुत बड़ी सौगात, क्योंकि यहाँ पर दीपावली को देखते हुए केंद्र की सरकार ने जो EPS 95 पेंशन धारक है उनको बहुत बड़ी सौगात दी है। पेंशनर्स को 10 साल बाद मिला उनका असली हक। तो यहाँ पर कोर्ट का और वित्त मंत्रालय का और मोदी सरकार का कैबिनेट की बैठक से क्या फैसला होगा, और साथ ही सीबीटी ने आपकी पेंशन को लेकर तो यहाँ पर सीबीटी ने आपकी पेंशन को लेकर क्या बड़ा फैसला किया है उनको भी जानेंगे। तो यहाँ पर आपकी पेंशन ईपीएस से जुड़ी इस तरह की जानकारी आ रही है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कि यहाँ पर बैठक हुई सीबीटी की, उसके अंदर भी आप सभी की पेंशन की मांग है जो कि एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये लागू किया जाए, उसको लेकर भी चर्चा हुई है। और वित्त मंत्रालय से मिली आज के इस पेंशन से जुड़े यानी कि प्रस्ताव को लेकर क्या स्वीकृति मिली है आज की बैठक से। तो फिलहाल आपको बता दें कि सरकार ने यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ प्लस डी की पेंशन को लेकर चर्चा की है और पीएम मोदी ने बैठक में क्या बहुत बड़ा फैसला लिया है। तो यहाँ पर आपको दो लाभ मिलेंगे यानी कि 2025 में, और एक नियम है जो कि आपका 2025 में लागू होगा। और यहाँ पर पीएफ की निकासी है जो कि आप सभी को पहले पचास हज़ार रुपये की लिमिट मिलती थी, अब उससे बढ़ा करके एक लाख रुपए किया है। और किसी भी बैंक या किसी भी शाखा से आप ये पेंशन का राशि है वो भी प्राप्त कर सकेंगे। लेकिन अब पेंशन को लेकर आज की कैबिनेट की बैठक में फिलहाल चर्चा हुई है कि आप सभी के लिए कैसे किस फॉर्मूले से आपकी पेंशन बढ़ाई जाए और कितनी आपको पेंशन मिलेगी, इसको लेकर सरकार ने चर्चा की है। लेकिन कंफर्म फैसला अभी तक नहीं हुआ है कि सीबीटी का, श्रम मंत्रालय का, EPFO का फिलहाल सुप्रीम कोर्ट से भी ऐसी कोई आधिकारिक जानकारी नहीं मिली है कि आपकी पेंशन कितनी बढ़ेगी। आधिकारिक ऐलान होना अभी बाकी है। फिलहाल आपको बदल की चर्चा हुई है आज की बैठक में, उसके बाद इस तरह की जानकारी आ रही है। साथ ही मीडिया रिपोर्ट के अनुसार यह भी जानकारी आ रही कि EPS 95 पेंशन भोगी की पेंशन की राशि में 333 प्रतिशत की वृद्धि भी देखी जा सकती है। तो यहाँ पर न्यूनतम पेंशन आपकी सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन को लेकर पेंशन भोगी और एनएसए की टीम के द्वारा काफ़ी लंबे समय से मांग भी जारी है। इस मांग को लेकर क्या अपडेट मीडिया रिपोर्ट के अनुसार सामने मिली है। तो पेंशन योजना के अनुसार जो पेंशन धारक है उनके लिए एक और बड़ी खुश खुशखबरी का है। यहाँ पर सकारात्मक खबर भी यहाँ देखने को मिल रही है कि सरकार ने पेंशन की बढ़ोतरी के प्रस्ताव पर मोहर लगाते हुए इसे अंतिम चरण में पहुँचा दिया है। तो यहाँ पर अब आपका जो पेंशन का प्रस्ताव जो कि अंतिम चरण में पहुँच चुका है, तो मोदी कैबिनेट की बैठक से प्रस्ताव पास हो चुका है और लोकसभा में पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर अंतिम फैसला भी लिया जा सकता है। जो पेंशन धारकों ने जैसे ही पेंशन का प्रस्ताव सौंपा था उसको लेकर यहाँ पर जैसे ही वित्त मंत्रालय ने यहाँ पर इसको लेकर प्रयास जारी कर दिया है और आश्वासन भी वित्त मंत्रालय के द्वारा पेंशन धारकों को दिया गया था कि वित्त मंत्रालय और सरकार पेंशन भोगियों की प्रमुख मांगे उनके प्रति संवेदनशील है। उसके बाद पेंशन भोगी ने अपने आंदोलन को भी वापस ले लिया है और यहाँ पर अब अंतिम निर्णय को लेकर अंतिम चरण के अंदर पेंशन भोगियों के प्रस्ताव को पहुँचा दिया है। तो यहाँ पर अंतिम निर्णय क्या होगा उसी को लेकर इंतजार में है कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन मिलेगी, नौ हज़ार रुपये की पेंशन मिलेगी या फिर वैध लिमिट में पेंशन धारक उनको बढ़ोतरी मिलेगी। तो अब ये सरकार के द्वारा तय किया जाएगा, आगे देखना होगा कि क्या होता है। लेकिन इस तरह की जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट मिल रही है कि आपकी पेंशन में 333 प्रतिशत की भी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है या फिर सात हज़ार पाँच सौ रुपये की न्यूनतम पेंशन भी आपको मिल सकती है। यहाँ पर बात करें पेंशन धारकों के पेंशन के प्रस्ताव को लेकर, सुप्रीम कोर्ट में भी इस प्रस्ताव को लेकर अभी फ़िलहाल यानी कि प्रस्ताव को लेकर चर्चाएँ जारी है। पेंशन की गणना अब अंतिम वेतन के आधार पर भी की जा सकती है। अभी यह संभावना जताई जा रही है, अधिकारी कोई घोषणा नहीं हुई तो जिसके अनुसार आपकी पेंशन की राशि में तीन सौ तैंतीस प्रतिशत तक की बढ़ोतरी देखी जा सकती है। यदि उदाहरण के तौर पर देखें तो यदि किसी कर्मचारी का अंतिम सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये थी तो उसके पेंशन की गणना जो कि वर्तमान में देखा जाए तो पैंतालीस हज़ार रुपये के आधार पर हो सकती है, जिससे कि अब पंद्रह हज़ार रुपये मासिक पेंशन उसको प्राप्त हो सकती है। लेकिन यहाँ पर आपका पंद्रह हज़ार लिमिट जो 2014 से तय है उसके अनुसार ही आपकी पेंशन की गणना होती है, चाहे कर्मचारी का मूल वेतन क्यों ना पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक भी होना, लेकिन गणना सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये के हिसाब से ही की जाती है और उसके हिसाब से ही आपको पेंशन मिलती है। तो इस वेतन लिमिट को लेकर भी बहुत बड़ा फैसला हो सकता है। चर्चाएं तेज हो चुकी हैं कि पेंशन के वेतन लिमिट को बढ़ा करके पंद्रह हज़ार रुपये से इक्कीस हज़ार रुपये भी किया जा सकता है, जिसके अनुसार पेंशन धारक तो न्यूनतम पेंशन सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए को लेकर पेंशन भोगी मांग भी कर रहे हैं। मोदी सरकार ने पेंशन धारकों के लिए न्यूनतम पेंशन को सात हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह करने का प्रस्ताव भी पारित किया है। इसके साथ ही महंगाई भत्ता भी शामिल किया जाए, ये भी पेंशन भोगी की मांग बनी हुई है, जिससे कि पेंशन धारक उनको आर्थिक सुरक्षा मिल सके। तो इस प्रस्ताव से पेंशन से अगर बात करें तो अठहत्तर लाख पेंशन भोगी वर्तमान में उन सभी को लाभ मिलेगा, उनकी वित्तीय स्थिति उसमें भी सुधार होगा। तो यहाँ पर तीन चरणों के अंदर भी पेंशन की बढ़ोतरी बताई जा रही कि पाँच हज़ार, सात हज़ार और नौ हज़ार रुपये भी हो सकती है, लेकिन अभी इसको लेकर कंफर्म ऐलान होना बाकी है। सरकार ने आधिकारिक जानकारी नहीं जारी की है कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस तरह की जानकारी भी आ रही है कि पेंशन धारक उनकी पेंशन तीन चरणों के अंदर भी डिवाइड की जा सकती है और यहाँ पर एज के आधार पर भी आपको पेंशन मिल सकती है। इस तरह के दावे किया जा रहे हैं, लेकिन आधिकारिक फिलहाल फैसला होना बाकी है। पेंशन भोगी यह भी मांग करे कि जो यानी कि पेंशन भोगी है उनको जो अट्ठावन साल की उम्र के साथ ही अन्य सुविधाएं भी पेंशन के अलावा दी जाए, जैसे कि दो बच्चों को पच्चीस साल तक पेंशन का भी लाभ मिले। पेंशन धारकों के लिए अन्य घोषणा भी जैसा कि यहाँ पर पेंशन की वृद्धि को लेकर भी हो सकती है। वित्त मंत्रालय और कर्मचारी भविष्य संगठन की बैठक में पेंशन धारकों के लिए अन्य महत्वपूर्ण घोषणा भी की गई है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार हायर पेंशन और मिनिमम पेंशन को लेकर भी आपको जल्द सकारात्मक निर्णय भी देखने को मिल सकते हैं। पेंशन पर लगे भेदभाव को खत्म करने को लेकर भी फिलहाल चर्चाएं तेज हो चुकी है कि 2003, 2005, 2006 से पहले बाद जो रिटायर्ड कर्मचारी पेंशन भोगी उनको पेंशन धारक है उनको पेंशन के भेदभाव का भी सामना करना पड़ता है, तो उसको लेकर भी यहाँ पर पेंशन भोगी उनको राहत प्रदान की जा सकती है। तो कर्मचारी पेंशन योजना पेंशन धारक है उनके लिए एक ऐतिहासिक ये रात भरा बदलाव सरकार कर सकती है। पेंशन की वृद्धि को लेकर अब चर्चाएं तेज हो चुकी हैं। पेंशन धारकों की मांगों को यहाँ पर सरकार जल्द दीपावली से पहले पूरा कर सकती है, दीपावली का तोहफा भी दे सकती है। तो इस तरह की आज की फिलहाल ताज़ा अपडेट आपके लिए होने वाली है। इस तरह की और अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को जरूर दबा दे ताकि नई वीडियो और नई ताज़ा अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिलती रहे। एक और ऐसी नई ताज़ा जानकारी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।